नमस्कार प्रोग्रामर्स, एक बार फिर से स्वागत है HeySushil YouTube Channel पे। सो, हमने अभी तक बात की थी कि हम कैसे प्रिंट आउट के लिए लेआउट तैयार करेंगे, तो वो कन्फ्यूज़न हमारा क्लियर हो गया। उसके लिए हमने एक जेएस की लाइब्रेरी भी देख ली है जिस पे कि हम वर्क करेंगे। तो अब फाइनली हम चलते हैं और जो हमारा बचा हुआ वर्क है दैट मीन्स कि हमको जो प्रोफाइल बनानी थी, तो ये हमारा टेम्पलेट है HTML का, जिसके अंदर से हम पेजेस में से चल के लेते हैं प्रोफाइल। ये जो प्रोफाइल हमें दिख रही है ये ठीक है, इसी प्रोफाइल का हम यूज करते हैं। इसमें हालांकि आप देखोगे तो बहुत सारी कंटेंट हैं जो कि हमको हटाने पड़ेंगे, जैसे ये टाइमलाइन है, सेटिंग है। तो टाइमलाइन जो है और जो सेटिंग है इसको हम हटा देंगे, एक्टिविटी जो है इसको भी हटा देंगे। सिंपली हम इस बॉक्स का यूज करेंगे बस। और यहाँ पर कुछ बचे हुए जो डिटेल्स हैं वो शो करा देंगे, जैसे कि यहाँ पर जो शो हो रहा है। बाकी कई सारी डिटेल्स तो यहीं आ गई, जैसे आ, कस्टमर का फ़ोटो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, उसका नाम यहाँ पर आ गया, और ये सारी चीज़ें हम हटा देंगे, ठीक है। और अबाउट मी जो है ये कंटेंट भी हम यहाँ से हटा ही देंगे, इसको हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। हालांकि हम देख लेते हैं इनमें से यूज क्या कर सकते हैं। खैर यहाँ पे ये सेटिंग है, तो हम सेटिंग का यूज़ तो नहीं करने वाले हैं क्योंकि ये फॉर्म हमारे काम का है नहीं वैसे। इसको भी हटा देंगे, इसको भी हटा देंगे। यहीं पर हम बस क्या करेंगे, जो बाकी डिटेल बची हुई है वो हम यहाँ पर शो करा देंगे। तो सिंपली इतने में हमारा काम हो जाएगा, मतलब यहाँ पे फ़ोटो आ जाएगा, यहाँ पे कस्टमर का नाम हो गया, और बाकी अगर हम लेना चाहेंगे तो ये जैसे लोकेशन हो गया, लोकेशन भी, लोकेशन की जगह हम एड्रेस यहाँ पर दिखा देंगे, और बाकी चीज़ें भी तो दिखाने को दिखा ही सकते हैं, लेकिन कुछ डिटेल्स हम यहाँ दिखा देते हैं क्योंकि ये फॉर्म हमारे कस्ट क्योंकि ये फॉर्म हमारे कस्टमर के अकॉर्डिंग थोड़ा सा बड़ा है, तो हम इसको थोड़ा सा क्या करते हैं, आ, देखते हैं, कोई और फॉर्म तो वैसा है नहीं, तो हम इसी को छाट काट के छोटा करेंगे, ठीक है। तो एक बार हम चलते हैं और अपना जो रिक्वायरमेंट वाला टेबल जो हमारा था उस टेबल को एक बार देख लेते हैं। टेबल के अंदर असल में बहुत ज़्यादा डिटेल तो है नहीं हमारे पास, तो पाँच छः ही डिटेल है। जैसे कि यहाँ पर है ना, नेम तो हमने ले लिया, फादर्स नेम, एड्रेस हम दिखाई दिए, आधार नंबर, ठीक है, कुछ डिटेल्स है। तो यही वाला पेज हम लेते हैं। अब देख लेते हैं इसको एग्जांपल्स में प्रोफाइल डॉट HTML नाम का पेज है। तो हम आ गए अपने वी एस कोड एडिटर में, यहाँ पर ये सारा कोड हम हटा देते हैं। ऑल कस्टमर डिटेल्स वाला पेज अभी हमको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन फॉर्म हटा देते हैं यहाँ से, फालतू के कोड हटा ही देना ज़्यादा सही रहता है। लॉगिन पेज भी हटा देते हैं क्योंकि उससे फ़ायदा ये होता है कि हमको थोड़ा कोड समझ में आता है अच्छे से। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक बना लेते हैं नया मेथड, और मेथड दे देते हैं यहाँ पर क्या, कस्टमर प्रोफाइल दे देते हैं, कस्टमर प्रोफाइल, ठीक है। ये हो गया हमारा नाम। इसी नाम से हम फटाक से बना लेते हैं एक HTML page. तो पेज हमको कहाँ बनाना है, कस्टमर्स वाले फोल्डर के अंदर हम बनाते हैं एक नई file customer profile dot P H P, enter. ये हमारी फाइल बन गई। अब हमारा काम क्या है, हमको कोड लेकर आना है। कौन सा, हम चलते हैं HTML टेम्पलेट में, पेजेस में, और पेजेस में चलते हैं हम एग्जाम्पल में, और एग्जाम्पल में हमको मिलेगा क्या, प्रोफाइल डॉट HTML। यही पेज है जिसे हमें चाहिए है, ठीक है। तो पहले भी हम बात किए हैं क्या क्या हमें मिनिमाइज़ करने की ज़रूरत होती है। हमने हेड को कर दिया, ठीक है। रैपर में नेविगेशन बार हमारा गया, ए साइड गया, मेन कंटेंट यहाँ पर आ गया। मेन कंटेंट को हमने यहाँ पे छोटा किया और यही है हमारा मेन कंटेंट जो हमें लेकर चलना है कहाँ पर, हमारे कोड में। तो इतना कोड हो गया, इसको हम यहाँ लेकर आए, पेस्ट कर दिए, ठीक है। ये काम हमारा हो गया। दूसरा काम क्या है, हेडर। हेडर में हम एक नया यूआरएल क्रिएट कर देते हैं यहाँ पर। तो फटाक से कॉपी किया, पेस्ट किया, और यहाँ पर नया यूआरएल जो है वो क्या आ जाएगा, हमारे मेथड का नाम जो कि क्या है, ओह आ, क्या है, कंट्रोल जेड किया हमने, कस्टमर प्रोफाइल। कॉपी किया यहाँ से, लेकर आए हेडर में, और यहाँ पे हमने दे दिया नाम, ठीक है, कस्टमर प्रोफाइल हो गया। और यहाँ पर नाम दे दिया हमने कस्टमर प्रोफाइल। वैसे ये लिंक यहाँ पर नहीं बनना चाहिए क्योंकि इसका लिंक हम देंगे कहाँ पे, टेबल में। अभी देखने के लिए हम बना दे रहे हैं। दैट मीन्स कि बोलने का जो मतलब वो क्या है, यहाँ पर जो ये टेबल दिख रहा है, यहाँ पे जो ये यूनिक आईडी आएगी, ठीक है, इसी के क्लिक पे हम क्या करेंगे, इंडिविजुअल एक कस्टमर की प्रोफाइल को खोल देंगे। उसके लिए यहाँ पर अलग से हम नहीं देते हैं क्योंकि सभी कस्टमर की डिटेल इस टेबल में दिख रही है। यहाँ से जो भी कस्टमर चाहिए होगा उसको क्लिक करने पे उसकी डिटेल पे पहुँच जाएंगे। तो ये हो गया कस्टमर प्रोफाइल अभी के लिए हमने यहाँ पे बनाया है, तो इसको हम रिफ्रेश करते हैं। नया यूआरएल हमको मिल गया, इस पर हम क्लिक करते हैं, देखते हैं हमको क्या मिलता है। ठीक है, ये डिटेल मिल गई। अभी देखो इमेज जो है वो नहीं आ रही क्योंकि इसका सही पाथ इसको नहीं मिल रहा है, इसलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें से कचरा हटा देते हैं। तो कचरा हटाने में हमको क्या करना है, सबसे पहले तो हम ये टाइमलाइन और सेटिंग जो है इसको हटा देते हैं, एक्टिविटीज़ को रहने देंगे। तो इसके लिए ज़रूरी क्या है, तो चलते हैं सीधे कोड में और जो भी ज़रूरत की चीज़ें नहीं है उसको हम हटा देते हैं। तो customer profile dot P H P में आए, इस फाइल को डिलीट कर दिया। अब देखो यहाँ पर क्या करना है हमको, सिंपली हम सबसे ऊपर चलते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये सेक्शन जो है ये तो सेम टू सेम रहेगा, इसको ऐसे ही छोड़ देना है। मेन कंटेनर में अगर हम आते हैं, यहाँ पर अगर हम देखना चालू करें तो प्रोफाइल इमेज वाला सेक्शन एक है। इसके अलावा सो प्रोफाइल इमेज वाला सेक्शन ये हो गया, इसको हमने मिनिमाइज़ किया। अबाउट मी बॉक्स ये आ गया, इसको भी हमने मिनिमाइज़ किया। और इसके बाद में देखो ये कॉल एम डी थ्री में लिया गया है, मतलब कि ये कॉल एम डी थ्री है इतना, और ये है कॉल एम डी नाइन। तो हम क्या करते हैं, कॉल एम डी नाइन के अंदर ये एक्टिविटी, टाइमलाइन और सेटिंग तीन चीज़ें ली गई हैं, ठीक है। ये हमने रखना ही नहीं है क्योंकि ये वाली पट्टी हमको रखनी नहीं है, या फिर हम यहाँ पर पट्टी में दे देंगे personal detail, customer personal detail ऐसा कुछ करके, ठीक है। हमको यहाँ से उड़ाना जो है हम उसको समझते हैं कि हमको यहाँ पे उड़ाना क्या है। आ, ये है एक्टिविटी वाला, ठीक है। एक्टिविटी वाला हम मिनिमाइज करते हैं। टाइमलाइन वाला ये है, इसको हमने मिनिमाइज किया, और ये है सेटिंग वाला, ठीक है। तो ये सेटिंग और टाइमलाइन को हम सीधे यहाँ से मिनिमाइज करके देखो कितना आसान हो जाता है कोड जब हमारे पास एक अच्छा एडिटर हो तो। ये हमने क्या किया, टाइमलाइन और सेटिंग हटा दिया है, ख़त्म वो। इसको हमने बड़ा किया और इसके अंदर कुछ एक डिटेल्स जो हमको नहीं चाहिए, जैसे मान लो कि ये एक ही डब्बा रखते हैं, बाकी नीचे के दो डब्बे हम हटा देते हैं। तो ये पैराग्राफ के अंदर ही सारा काम कर रहे हैं। अगर देखोगे तो पोस्ट है, पोस्ट के अंदर इन्होंने ये पहला पोस्ट, अच्छा इन्होंने पोस्ट ले रखे हैं, तीन पोस्ट हैं ये, ठीक है। तो हम ये पोस्ट ही उड़ा देते हैं, ये दो पोस्ट गए। फाइनली हमारा जो ये डब्बा था वो नीट एंड क्लीन हो चुका है। एक बार इसको रिफ्रेश करते हैं, दिख रहा है डब्बा रिफ्रेश हो गया। ये बस बचा हुआ है, क्यों बचा हुआ है? क्योंकि हमने यहाँ से ये लिंक नहीं उड़ाया है, इस लिंक को हम उड़ा दिए, ठीक है। अब काम भर की केवल रिक्वायर्ड वाली चीज़ें बची यहाँ पर। बात रह गई इस प्रोफाइल की लाने की, तो चलो ये पहले हम इमेज को ले आते हैं। तो इमेज को लाने के लिए हम गए यहाँ पर अबाउट मी में, नहीं अबाउट मी से ठीक ऊपर यहाँ पर ये प्रोफाइल की इमेज आ रही है, यहाँ से डिस्ट में से आ रही है, ठीक है। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हेडर पे चलते हैं एक बार, और हेडर में हमने बहुत सारे बेस यूआरएल लगा रखे हैं, इसी को कॉपी किया एंड आ गए हम अपने पेज पे और पेस्ट कर दिया, ठीक है। एक इमेज ये वाली थी और एक इमेज ये छोटी वाली है, ये एक्टिविटीज़ के अंदर है। तो अबाउट को तो अभी हम मिनिमाइज ही कर देते हैं। यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर एक इमेज कहीं लगी होगी, ये रही इमेज, ये वाली इमेज, इसको भी हमने दे दिया, ठीक है। अब एक बार रन करें, ठीक है, इमेज तो हमको मिल गई और बाकी डिटेल्स मिल गई। अब यहाँ पे हमें जो सेट करना है हम फटाक से वो सेट कर लेते हैं। हमें यहाँ पे सेट क्या क्या करना है, इसकी डिटेल हमें कहाँ से मिल जाएगी, यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। यूनिक आईडी हमको यहाँ पर शो करानी ही करानी है, तो यूनिक आईडी हो गई। इसके बाद में शो ऑन डिटेल्स है, तो नाम तो यहाँ पर हम रहने देंगे, यहाँ पर हम यूनिक आईडी शो कराएंगे, ठीक है, यहाँ पर। तो इसके लिए हम ऐसा करते हैं, नाम यहाँ पर ठीक है, स्पैम यहाँ पर हम दे देते हैं यूनिक आईडी। अभी के लिए अभी के लिए हम यहाँ से सिंपली जैसे ये है जो, इसी को बस कॉपी पेस्ट कर देते हैं यहाँ पर, सो दैट इसको देखकर हमको समझ में आ जाएगा कि ठीक है ये हम यूनिक आईडी के लिए कर रहे हैं, ठीक है। और ये यूनिक आईडी असल में यहाँ नहीं जानी है, ये यूनिक आईडी जानी है यहाँ पर। कस्टमर का नेम आया, ये उसकी हो गई यूनिक आईडी, ठीक है। और यूनिक आईडी हम चाहें तो ब्रैकेट के अंदर दे देते हैं, सो दैट कि आसान रहेगा समझने में। बाकी अगर बात करें तो ये फॉलोअर, फॉलोइंग और फ्रेंड ये सब तो चाहिए नहीं है, दैट मीन्स कि वो कचरा हमको हटा देना है, नेम हो ही गया है। बाकी बचता है ये फादर्स नेम और एड्रेस और ये सारी चीज़ें। तो इनमें से भी कुछ चीज़ें हम अबाउट मी में ही लेने वाले हैं, जैसे कि एड्रेस जो है वो हम यहाँ पर ले आकर दिखा देते हैं, ठीक है। और ये अबाउट मी वाला सेक्शन उड़ा ही देते हैं। तो हम क्या करते हैं, कोड में आते हैं। कोड में सबसे पहले ये यूएल हम उड़ा देते हैं, यूएल की हमको ज़रूरत नहीं है, यूएल गया। और ये फॉलो में भी उड़ा देते हैं क्योंकि कोई फॉलोइंग वॉलोइंग नहीं होनी है यहाँ पर। और बात बची ये नीचे की अबाउट मी में, तो अबाउट मी में हमको चाहिए था ये लोकेशन। लोकेशन क्यों चाहिए था, क्योंकि इसमें लगा हुआ था आइकन जो हमको अच्छा लगा। तो यही सेम टू सेम स्ट्रॉन्ग वाला जो है उठा के लेकर आए हम यहाँ पर और इसके ठीक नीचे यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। ये फालतू के बहुत सारे स्पेस ले रखा है इसने, ये हो गया। और ये अबाउट मी जो है, अबाउट मी वाला बॉक्स जो है इसको हम उड़ा देते हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत हमको नहीं है। या फिर एक बार फिर से देख लेते हैं क्या दिक्कत है। अबाउट मी में, हाँ अबाउट मी में ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि फिर ये वाले डब्बे का हमारा इस्तेमाल जो है वो ठीक से हो नहीं पाएगा, तो इसलिए अबाउट मी को उड़ाना सही रहेगा। लोकेशन की जगह मैं एड्रेस दे देते हैं, यहाँ पर एड्रेस दिखा देंगे, ठीक है। तो डब्बे को उड़ा देते हैं, ये डब्बा हमारा गया, ठीक है। वैसे चाहें तो अभी डब्बे को रख सकते हैं, इसके जो आइकन वगैरह हैं अगर कहीं ज़रूरत पड़ी तो यूज करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। यहाँ पे हम दे देते हैं एड्रेस, एड्रेस दे दिया हमने यहाँ पर, ठीक है। अब हम आ जाते हैं सीधे अपने नीचे इस वाले बॉक्स में, ठीक है। तो customer, customer personal, personal details, ये कहाँ दिखेगा, वो जो नीला वाला बटन दिख रहा था ये वहाँ दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर कस्टमर पर्सनल डिटेल्स हो गया, ठीक है। ये वाला सेक्शन हमको उड़ा ही देना है क्योंकि इसको रखना ही नहीं है, इसको भी हटा देना है, नहीं तो इसको कट करने से क्या होगा, हो तो कुछ नहीं रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। ये बॉक्स और ये सारी चीज़ें पहले हटा देते हैं, ये पैराग्राफ का कंटेंट भी हटा देते हैं। तो ये पैराग्राफ तो गया, ठीक है। और ये जो पी ब्लॉक में कमेंट और ये सारी चीज़ें थी ये भी चली गई यहाँ से, ये भी सब गया। और ये इनपुट फॉर्म जो था ये भी चला गया। इनपुट किस लिए लिया गया था, इसके लिए लिया गया था, सब गया। इसको रिफ्रेश करें, ठीक है। अब बचा क्या, खाली और खाली ये डब्बा। तो इस डब्बे में हमको इमेज की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इमेज जो है पहले से ही ले चुके हैं, तो इस इमेज को भी हम उड़ा देंगे। स्पैन की भी ज़रूरत हमको नहीं है, हम स्पैन भी नहीं रखने वाले हैं। स्पैन क्या, ये जो छोटा सा यहाँ पर दिख रहा है इसके लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपली करने क्या वाले हैं, अब जब ये सब कुछ उड़ा ही दे रहे हैं तो यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पे हम सिंपली लेंगे लेबल, और लेबल में जैसे हमने यहाँ पे ले लिया नेम, ठीक है। इसको रिफ्रेश करके देखते हैं क्या दे रहा है ये। नेम आ गया, नेम में यहाँ पर हम दे देंगे स्पेस करके कॉलन, ठीक है, बस। और इसके आगे योर नेम, सपोज दैट, लेकिन यहाँ पे नेम नहीं रहना है, यहाँ पे क्या रहेगा, फादर नेम, ठीक है। इसी तरीके की हम कई सारी और लाइनों का यूज करने वाले हैं। तो ये हमने कॉपी पेस्ट कर दिया इतना सारा। अब फटाफट क्या करते हैं, यहाँ पर आए, फादर्स नेम हो गया, एड्रेस हम ले ही चुके थे, आधार नंबर, ठीक है। आधार नंबर के लिए यहाँ पर हम एक बना लेते हैं। अच्छा ऐसा करते हैं, जब हम इसको एक बार किए थे, याद है ना shortcut, Aadhaar number, mobile number, alternate mobile number, email, married status, spouse name, ठीक है, इतनी ही डिटेल थी। इसको हमने यहाँ पर लिया और लेकर आ गए हम कहाँ पर, एक नई फाइल हमने बनाई थी, यहीं पर लेकर आए और पेस्ट कर दिए, ठीक है। इसमें से हमको कुछ चीज़ें चाहिए हैं जिसको कि हमें बार बार नहीं लिखना पड़ेगा, तो हम फटाक से वो चीज़ ठीक कर लेते हैं। इसको किया हमने, यहाँ पर रिप्लेस कर दिया हमने, रिप्लेस हो गया, एंड देन इसको हमने क्या किया, ट्रांसफॉर्म कर दिया टाइटल में, दैट्स इट. इतना काम हमारा हो गया। ये टोटल कितने हैं, छः हैं, छः डब्बे हैं। इसको हमने कॉपी किया, चलते हैं कहाँ पे, कस्टमर में। यहाँ देखते हैं टोटल कितने डब्बे हैं, छः ही डब्बे हैं, बहुत सही। और ये हमने दे दिया, that's it. Aadhaar number, mobile number, alternate और ये सारी चीज़ें हो गई। और यहाँ पर भी हमें वही चीज़ कॉपी पेस्ट कर देते हैं, सो दैट कि इसका फ़ायदा क्या मिलेगा, यहाँ पर पेज में हमको वो सारी चीज़ें ऐसे ही एज इट इज़ अभी के लिए दिखेंगी। गड़बड़ हो गया, गड़बड़ कुछ नहीं हुआ असल में, गड़बड़ कुछ भी नहीं हुआ असल में। एक लाइन और ली और यहाँ पर स्पेस दे के दे देते हैं B R, B R forward slash बंद कर दिया। ये जब हम ओपनिंग और क्लोजिंग सिंगल टैग के अंदर करना होता है तो हम लास्ट में ऐसे फॉरवर्ड स्लैश दे सकते हैं। तो अब एक बार हम इसको रिफ्रेश करें, हो गया सब सही, ठीक है। इतनी डिटेल हमें चाहिए थी और हमको इस डब्बे की ज़रूरत कहीं नहीं पड़ी। तो अब हम क्या करते हैं, इस डब्बे को इस डब्बे को हम हटा देते हैं। तो डब्बा तो गयो, डब्बा कहाँ गयो, ये रहा हमारा अबाउट अस का बॉक्स और इस अबाउट अस के बॉक्स को हमने हटा दिया। फाइनली हमारा जो काम था प्रोफाइल वाला उसका आधा हिस्सा तो हो गया, ठीक है। दैट मीन्स कि ये नेम आ गया और यहाँ पर ये सारी डिटेल्स आ गई। अब देखो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, ये फालतू लग रहा है हमको, ठीक है, ये डिस्टर्ब कर रहा है, इसको हम हटा देते हैं क्योंकि ये यहाँ पर तो लिखा हुआ आ ही रहा है कि ये असल में है क्या, ठीक। तो इसको रखने की ज़रूरत नहीं है इस वाली चीज़ को। तो हम क्या करते हैं, सिंपली आते हैं यहाँ पर, कहाँ पर आ, कुछ हमने हाइड किया है, कुछ हमने हाइड किया है, एक्टिविटी कहाँ गई, आ, अच्छा ये लाइन है, नहीं है, ये है, ठीक है, यूएल, ये यूएल जो था इसी को हमें हटा देना है क्योंकि इसकी ज़रूरत हमको नहीं रही, ये असल में पूरे के पूरे कार्ड की ही ज़रूरत नहीं रही, तो इसको हमने हटा दिया और रिफ़्रेश करते हैं। ओ लगने को तो ऐसे भी सही लग रहा है, लेकिन कार्ड को हम नहीं हटा पाएंगे, कार्ड में से इस यूएल को हटा सकते हैं। हटा दिए, रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। और ये P2 जो ले रहा है इसको भी हमने हटा दिया, लाइन अभी भी नहीं हटी। आ, तो हम ये कार्ड हेडर जो है इसको हटा देते हैं, रिफ्रेश किया, ठीक है, अभी सही है। हमने क्या किया, आ, एक बार मैं अगर कंट्रोल जेड करूं तो हमने कितना कंटेंट हटाया यहाँ से, असल में हमने यहाँ से ये जो पूरा का पूरा कार्ड वाला हिस्सा था ये इतना हटा दिया, ठीक है, और इसको हमने रिफ्रेश किया, मिल गया। अब ये बॉक्स ये box same to same side by side हो गए, तो ये देखने में थोड़ा सही लग रहा है। इतना काफ़ी है, इतने से हमारा काम हो जाना है। अब इसी के नीचे हमको क्या करना है, टेबल लेकर आना है जिसमें हम कस्टमर के सारे ट्रांजैक्शन को दिखाएंगे। तो ये वाला टेबल हम कौन सा यूज करेंगे, यही वाला ऑल कस्टमर डिटेल्स वाला टेबल है, यही सेम टू सेम टेबल उठा के हम लाकर यहाँ रख देते हैं, ठीक है, कस्टमर प्रोफाइल में यहाँ पर। तो ये वाली फाइल ये रही, ऑल कस्टमर डिटेल्स नाम का हमने बनाया था, ठीक है। इसमें से हमें बस करना क्या है, जो मेन कंटेंट वाला एरिया है, ये सेक्शन वाला ये लेना है, ये वाला हमें छोड़ देना है। तो हमने इतना कॉपी किया, कस्टमर प्रोफाइल में आए और कस्टमर प्रोफाइल अगर यहाँ पर देखो तो हम केवल सेक्शन वाला एरिया ले रहे हैं, नीचे ड्यू वाला नहीं है। तो ये जो ड्यू है, इस ड्यू के ठीक नीचे यहाँ पर एक बार हम फिर से देख लेते हैं, कंटेंट है, ठीक है। इस लाइन के ठीक बाद में यहाँ से हम एक स्पेस देके यहाँ से हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये क्या हुआ, ये हमारा टेबल का डिटेल आ गया।
कहाँ से लिया हमने, जो हमने अपना टेबल बनाया था ये वही वाला टेबल है, ठीक है। ऑल कस्टमर डिटेल्स पेज में से हमने कॉपी पेस्ट किया और एक बार इसको चल के देख लेते हैं। रिफ्रेश किया, आ गया हमारा पेज, ठीक है। दैट मीन्स कि ये हमारा प्रोफाइल बन गया और ये ट्रांजैक्शन के लिए टेबल बन गया। यहाँ पर हमें कुछ डिटेल्स चेंज करनी है। चेंज क्या क्या करना है, ट्रांजैक्शन वाले अगर टेबल पे चले तो ट्रांजैक्शन के लिए हमें रखना क्या है, यूनिक आईडी रखना है और अमाउंट रखना है और कुछ और डिटेल्स रखनी है ऐसे ही। तो उन डिटेल्स की अगर हम बात करें तो इसमें टेबल के अंदर नंबर तो हम यूँ सेम टू सेम रखेंगे, यूनिक आईडी भी रहने देते हैं। यूनिक आईडी के बाद में यहाँ पर हम ले लेते हैं अमाउंट, और अमाउंट तो है ही है, ठीक है। अमाउंट ले लेते हैं और डेट ले लेते हैं, वो भी ठीक है। और मोबाइल नंबर रखने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हम क्रेडिट और डेबिट ले लेते हैं, दो चीज़ें, ठीक है। अमाउंट की जगह पे क्रेडिट और डेबिट, तो उससे हमें क्या पता चल जाएगा कि कितना अमाउंट निकाला गया, कितना अमाउंट डाला गया। तो हम अपने पेज में हैं, यहाँ पर हम अमाउंट की जगह ले लेते हैं, यहाँ पर हम ले लेते हैं क्रेडिट, क्रेडिट, और यहाँ पे ले लेते हैं डेबिट। अब आपको याद होगा यही सेम टू सेम हमें कॉपी करना है और कहाँ ले चलना है, नीचे इसका टी फुटर है टेबल का, यहाँ पर लेकर आए और यहाँ पर भी हमने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो उम्मीदन आपको जो डिटेल चाहिए थी वो मिल गई। एक बार रिफ्रेश करें इसको, यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा, यहाँ पे डेबिट हो जाएगा। एक बार इसको हम चल के यहाँ से भी देख लेते हैं ट्रांजैक्शन टेबल में है क्या क्या। पेमेंट मोड लेने की ज़रूरत नहीं है, अमाउंट लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने क्रेडिट डेबिट ले लिया है। और पेमेंट टाइप भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है, नोट है, क्रिएट डेट है, नोट, नोट, नोट हम यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। और बात रही क्या कहते हैं क्रेडिट डेबिट तो हो ही गया, हम पेमेंट का टाइप दिखा सकते हैं, पेमेंट का टाइप और नोट, दो चीज़ें और यहाँ पर आ सकती हैं। तो यहीं लास्ट में हम दिखा देते हैं पेमेंट का टाइप भी। तो डेबिट के ठीक बाद में एक और लेते हैं, पेमेंट टाइप हो गया और पेमेंट टाइप के बाद में हो गया नोट। नहीं, ये नोट असल में यहाँ नहीं रहेगा क्योंकि ये तो एडमिन के लिए था नोट, कस्टमर के लिए नोट नहीं है। तो ये क्या हो गया, ये पेमेंट टाइप हो गया, डेट हो गया, बस इतना काफ़ी है। ये एक टी हेड हमने एक्स्ट्रा लिया है तो इसको भी चल के हम यहाँ पर ऐड ऑन कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम क्या आएगी, क्योंकि इस जितने भी रो अंदर के हैं इनमें एक एक्स्ट्रा क्या बढ़ गया है, कॉलन। रिफ्रेश करके दिखाऊं, दिख रहा है ये ब्लैंक दिख रहा है, क्यों? क्योंकि इसकी एंट्री कुछ भी नहीं है अभी, इसलिए। खैर इसको हम आगे चल के ठीक कर लेंगे या अभी ठीक कर लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर सिंपली बस एक और एरिया बढ़ा देना है, ठीक है, एक और एरिया बढ़ा देना है और कुछ भी नहीं करना है। एक एक एरिया हमने बढ़ा दिया, बढ़ गया।
रिफ्रेश किया, हो गया, ये हमारा टेबल कंप्लीट है, ठीक है। प्रोफाइल हमारी बन गई। अब हमें क्या करना है, तो ऑल क्लाइंट्स टेबल बन गया, इंडिविजुअल प्रोफाइल बन चुकी है। अब फाइनली हमारा वर्क क्या होता है, अब हम चलते हैं फंक्शनैलिटी करेंगे, क्योंकि एक बार समराइज कर लें, हमारा सिस्टम सेटअप हो गया था, फ्रेमवर्क भी बन गया था और हमें जो इंडिविजुअल HTML के पेजेस बनाने थे वो सारे पेजेस हम बना चुके हैं। एक बार अगर यहाँ से देखना चालू करें तो ये हमारा डैशबोर्ड था, कस्टमर रजिस्ट्रेशन पेज हमने बना लिया, कस्टमर डिपॉजिट का फॉर्म हमने बना लिया और सभी कस्टमर्स के डिटेल्स के लिए टेबल का प्रोफार्मा बना लिया है और इंडिविजुअल के लिए हमने बना लिया है। ये इंडिविजुअल यहाँ से नहीं आएगा, ये इंडिविजुअल कहाँ से आएगा, जब कोई यहाँ पर यूज़र आईडी पे क्लिक करेगा तब हम यहाँ पर उसको भेजेंगे, ठीक है। तो फाइनली ऑलमोस्ट हमारा डिज़ाइनिंग का वर्क कंप्लीट होता है और अब हमको जो करना है वो है फंक्शनैलिटी। और ये फंक्शनैलिटी हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे, सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम एडमिन लॉगिन से, क्योंकि ये डैशबोर्ड तो तभी आना चाहिए जब हम लॉगिन हों। तो हम सबसे पहले कौन से पेज पे वर्क करने वाले हैं, वेलकम में हमने एक बनाया था लॉगिन, और इस लॉगिन को हम ले चलेंगे, नया सेपरेट controller बनाएंगे और वहाँ से हम यहाँ पर आएंगे, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये पूरा वर्क आप कंप्लीट कर लोगे। ये जो हमने अभी किया है, हमने सारे पेजेस की डिज़ाइनिंग कर ली है। फाइल स्ट्रक्चर जो है वो भी आपको अमूमन पता चल गया होगा। हमने views folder के अंदर कस्टमर नाम का एक फोल्डर बनाया और उसी में सारे फॉर्म रखे हैं हमने अपने जितने भी थे। और बाकी सेटअप के लिए हमने एक HTML template के अंदर जितनी भी आ, हमारे मेन डिज़ाइनिंग पोर्शन का टेम्पलेट था उसका सारा कोड पड़ा हुआ है। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। अगर कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट करिए, कोशिश करूँगा जल्द से जल्द जवाब देने का। तो ये हमारा प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम नेक्स्ट कोडिंग स्टार्ट करेंगे, फंक्शनैलिटी, controller और मॉडल और हमारे HTML page के बीच के कम्युनिकेशन अब स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो इसको पूरा कंप्लीट कर लीजिए। कोई क्वेश्चन, कोई डाउट आता है या कोई नया आइडिया आता है इस प्रोग्राम प्रोजेक्ट में ऐड ऑन करने के लिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, तब तक के लिए कोडिंग करते रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो। जय हिंद, नमस्कार।